360 मसानियों में भी जो सबसे ज़्यादा तीन जो सबसे शक्तिशाली हैं, हार्ड मसानी, गोंगन मसानी और ठाकुरी मसानी।
हम्म।
जैसे उसने ये बात बोली, कपालिक ने कहा मुझे तेरी ये बेटी चाहिए। उन्होंने देखा कि काले कलर का कोई धोती पहन के आया और बड़ी बड़ी दाढ़ी और बाल थे, वो तुरंत उसको पकड़ के लेके झाड़ियों के अंदर गायब हो गया। आप यकीन नहीं मानेंगे, वही डॉल झाड़ू लगा रही थी। जी।
अरे भाई। हेलो सूरज भाई, कैसे हो?
बढ़िया विकास भाई, आप बताइए।
भाई मैं भी बहुत ही अच्छा हूँ, लेकिन हम दोनों तो अच्छे हैं, बट आज शायद हम कुछ लोगों की हालत ज़रूर ख़राब करने वाले हैं।
ज़रूर ज़रूर।
और हालत ख़राब करने का मतलब मेरा मतलब है कि डर के मारे उनके रोंगटे खड़े होने वाले हैं। क्योंकि भाई मैं आपके बारे में बताऊं लोगों को कि आप एक स्टोरी टेलर, narrator हम कह सकते हैं आपको, और आप लगभग दो से तीन साल से यूट्यूब के ऊपर काम कर रहे हैं, स्केरी स्टोरीज़, Horror stories हमारे लिए लेके आते हैं।
जी।
और आपकी खास बात ये है भाई कि आपकी जो स्टोरीज़ के जो कंसेप्ट्स होते हैं ना, वो बहुत ही अलग होते हैं। वो ये नहीं है कि जो बहुत ही बेसिक स्टोरीज़ होती है जो हर किसी ने सुनी है वैसी स्टोरीज़ होती है।
जी जी भाई।
सबसे पहले तो भाई मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि वो स्टोरीज़ आपके पास आती कहाँ से, इमेजिनेशन है या फिर रियल है?
नहीं, देखिए दोनों कह सकते हैं, इमेजिनेशन भी और रियल भी। लेकिन इमेजिनेशन तभी आता है जब वो रियल होती है, क्योंकि कहीं ना कहीं उसका एक जो बेस होता है वो रियल होता है। तो हम उसमें क्या करते हैं कि उसको और अट्रैक्टिव और भी ज़्यादा लोगों को मतलब लगे कि हाँ यार ये है बेस्ट कहानी, तो हम लोग उसको क्या करते हैं कि थोड़ा सा अपनी इमेजिनेशन को उसमें मिक्स कर देते हैं। बाकी जो इनका जो बेस होता है मेन, वो रियल होता है।
यानी कि हम कह सकते हैं कि inspired by the true events.
जी जी।
जी भाई। सो सूरज भाई, मैं चाहूँगा कि बिना लोगों को ज़्यादा वेट करवाए हम आज का जो पॉडकास्ट है, आज के जो हॉरर इंसिडेंट्स हैं उनके बारे में डिस्कस करते हैं।
जी भाई।
ऑफ कैमरा ना जब आप बैठे थे मेरे सामने, हम डिसाइड कर रहे थे कि क्या बात करें क्या ना करें, तो आपने ना कुछ मुझे कुछ चीज़ें ऐसी बताई जो मेरे लिए ना बिल्कुल नहीं थी। मुझे लगभग एक साल हो गया है, बट स्टिल वो चीज़ मैंने आज से पहले सुनी ही नहीं है। आप बात कर रहे थे भाई कुछ छप्पन दीवार की, क्या होता है भाई छप्पन दीवार?
जी जी जी। देखिए मैं इतना तो कह सकता हूँ कि जो अभी ऑडियंस देख रही होगी अभी वीडियो, तो एटी टू नाइन्टी परसेंट लोग नहीं जानते होंगे, ये तो गारंटी है कि छप्पन दीवार होता क्या है। तो जैसा इसका नाम है छप्पन दीवार, तो इसके जस्ट अपोजिट ही ये ऐसी एंटिटी या फिर एक ये ऐसी सिद्धि बोल सकते हैं आप इसको कि इससे हम एक प्रेत आत्मा को अपने काबू में करके एक छोटी सी डॉल होती है, जस्ट लाइक Annabelle doll, उस टाइप की डॉल में, या फिर आपने देखा होगा चकी डॉल है, किलर, आ, उस टाइप की ही डॉल में हम क्या करते हैं कि एक प्रेत आत्मा को अपने काबू में करके उस डॉल में ट्रांसफ़र करते हैं और फिर हम उससे अपना मन चाहा कोई भी काम करा सकते हैं, डेंजर से डेंजर काम और कुछ भी, मतलब चाहे जो काम हो वो करा सकते हैं।
जी। हम्म। जी। भाई मुझे ना तात्या बिच्छू याद आ रहा है।
हाँ <laughs> सही बोला आपने। लेकिन ये क्या है कि तात्या बिच्छू वो अपने मन का था, वो किसी का नहीं सुनता था, उसका जो मन करे वो करता था।
जी।
लेकिन ये क्या है, ये हमारे कंट्रोल में होती है, लेकिन इसकी भी लिमिट होती है।
हम्म।
आप इसको केवल छः महीने के लिए ही आप इससे कोई भी वर्क करा सकते हो, सिर्फ छः महीने के लिए।
छः महीने के लिए।
और एक काम ख़त्म हुआ नहीं कि ये दूसरा काम आपसे मांगना स्टार्ट कर देता है, और अगर आपने नहीं दिया तो फिर आपका विनाश। और छः महीने के अंदर अंदर अगर आपने इसको मतलब फ्री नहीं किया, आज़ाद नहीं किया, तो फिर ये आपके लिए ख़तरा बन जाएगा और फिर इससे आपके लिए भी काफ़ी ज़्यादा हानिकारक हो सकता है।
जी भाई, तो आ, कोई इससे रिलेटेड कोई रियल इंसिडेंट है आपके पास?
हाँ, है मेरे पास रियल इंसिडेंट और मतलब काफ़ी अच्छा है और ये बिल्कुल ट्रू है और ये छत्तीसगढ़ की कहानी है।
जी भाई। जी।
और ये आइडिया मुझे तभी आया जब मेरे एक सब्सक्राइबर ने मतलब मुझे ये भेजा था स्टोरी।
हम्म।
तो मैंने भी जब सुना कि यार ये छप्पन दीवार होता क्या है, तो उसने तो स्टोरी मुझे भेजी, लेकिन मैंने यूट्यूब पे सर्च किया पहले कि भाई छप्पन दीवार होता क्या है। तो यूट्यूब पे कहीं वीडियो नहीं थी। तो अक्सर जैसे होता है ना कि ब्लैक मैजिक से रिलेटेड या साधना से रिलेटेड जो तांत्रिक लोग होते हैं, उनकी वीडियोस में वो छप्पन दीवार के बारे में था।
जी।
तो मुझे आइडिया आया, तो उस कहानी को मैं रिलेट कर पाया कि भाई आखिर जो मेरे सब्सक्राइबर ने भेजा वो आखिर है क्या।
हम्म।
तो मैं जो स्टोरी बताऊंगा आगे वो मैं अपने सब्सक्राइबर के पॉइंट ऑफ व्यू से ही बताऊंगा।
जी भाई।
तो मेरा नाम विशाल है, मेरे सब्सक्राइबर जिसने भेजा उनका नाम विशाल है। तो उन्होंने मुझे स्टोरी भेजा था। तो ये छत्तीसगढ़ में अपने बुआ की लड़की की शादी में गए हुए थे और साथ में चार दोस्त इनके और थे। उन चार दोस्तों का नाम मैं नहीं लूँगा, लेकिन उन्होंने अपना नाम बोला था कि आप मेरा नाम ले सकते हो लेकिन मेरे फ्रेंड्स का नहीं।
जी।
तो मैं आगे स्टार्ट करता हूँ कि हम लोग छत्तीसगढ़ गए हुए थे मेरी बुआ की लड़की की शादी में। तो अब हम लोग फ़र्स्ट टाइम वहाँ गए हुए थे अपने फ्रेंड्स को साथ में हम लोग गए, कार से हम लोग थे। तो छत्तीसगढ़ के एक छोटे से गाँव में मेरी बुआ रहती थी। मेरे फूफा जो थे वो बेचारे एक्सपायर हो चुके हैं, लेकिन मेरी बुआ और मेरे चाचा ये दो लोग रहते थे और उनकी लड़की। तो हम लोग गाँव में जब पहुँचे तो रात हो चुका था। हमने देखा कि यार आसपास अब अक्सर जो गाँव के लोग होंगे वो रिलेट कर पा रहे होंगे कि हम अगर गाँव में जब जाते हैं तो जैसे जैसे हम और अंदर जाते हैं तो साइड साइड में पेड़ झाड़ बड़े बड़े वो नज़र आते रहते हैं। तो हमने देखा कि कार के जस्ट सामने एक अजीब सी कोई चीज़ चलती हुई नज़र आई। मैंने कार में ड्राइव कर रहा था, मैंने देखा कि यार वो अजीब चीज़ है क्या, तो मैंने तुरंत कार रोकी और मैंने अपने दोस्तों से कहा कि भाई वो क्या देख रहा है, क्या अजीब चीज़ है वो। दोस्तों ने कहा क्या, तो हमने क्या देखा कि एक छोटी सी डॉल टाइप की ब्राउन कलर की लग रही थी, एकदम क्रीपी एकदम। हम लोगों ने कहा यार बड़ा अजीब है ये।
हम्म।
तो मेरा एक दोस्त था, उसका नाम विवेक था। हम लोगों के फ्रेंड्स ग्रुप में जैसे होता है ना कि एक कोई ऐसा दोस्त होता है कि जो एंटिटीज़ का या फिर ऐसा उसके लिए सब कुछ रहता है, यार ये कुछ नहीं होता भाई ये सब। वो उतर के गया और देखने लगा।
जी।
तो वो जो डॉल थी वो अपने आप ही चल रही थी। हमने सोचा यार खिलौना होगा, लेकिन आसपास कोई था नहीं कि जो उसको चलाए। हम लोग के लिए हैरानी की बात ये थी कि वो अपने आप कैसे चल रहा है। मेरे दोस्त जो थे पीछे बैठे थे, उन्होंने वीडियो रिकॉर्ड कर रहे थे वो कि हाँ वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है कि जो एंटिटी है वो जो कुछ भी है वो रिकॉर्ड होगा। उसके बाद जैसे ही आ, मैंने बोला कि अरे विवेक भाई क्या कर रहा है यार, आ जल्दी कार में बैठ, लेट हो रहा है। जैसे ही वो पीछे मुड़ा और हमने जस्ट सामने देखा तो गायब, डॉल गायब, वो दिखी ही नहीं कि कहाँ गई।
डोल गायब।
फिर विवेक आया जल्दी से, उसने कहा भाई तू पहले वीडियो दिखा मेरे को। मैंने भी वीडियो शूट किया हुआ था। जब हमने क्या ओपन किया गैलरी तो देखा भाई वीडियो है ही नहीं। तो उसने कहा यार पागल है क्या भाई, क्या कैसे रिकॉर्ड किया, डिलीट हो गया या फिर रिकॉर्ड ही नहीं किया तूने। तो मेरे जो दूसरा दोस्त था उसने भी रिकॉर्ड किया था, उसने भी देखा तो उसकी भी गैलरी से गायब। हमने कहा भाई गलती अगर चलो मान लेते मेरे से हुई होगी तो ये दूसरे से कैसे हुई गलती। तो मैंने मुझे लगा कि यार भाई यहाँ कुछ गड़बड़ है। हमने कहा भाई चलो अब चलते हैं घर। तो हम लोगों ने फिर चाचा को कॉल किया और फिर उन्होंने रास्ता बताया, हम लोग घर आ गए।
जी।
बुआ हमारी थी, रात का समय था तो अपना मिले जुले और फिर उसके बाद अपना हम लोग अपने अपने रूम में चले गए सोने के लिए।
जी।
मॉर्निंग में क्या हुआ कि ये बात मैंने अपनी बुआ को बताई कि बुआ हम लोग रास्ते में कल आ रहे थे तो हमने एक ना छोटी सी डॉल देखी थी।
हम्म।
लेकिन मैंने एक बात नोटिस की कि जब मैं अपनी बुआ को ये बात बता रहा था, उनके चेहरे पे एक डर साफ नज़र आ रहा था कि जैसे वो उसके बारे में वो पहले से जानती हूँ।
हम्म।
तो मैंने कहा कि बुआ वो पता नहीं क्या अजीब सी चीज़ थी, फिर अचानक गायब हो गई। तो उन्होंने कहा कि बेटा तुम, वो तुम्हारा वहम होगा। लेकिन मेरे चाचा बगल में खड़े थे, तो मेरे चाचा ने बोला कि अरे क्यों छुपा रही हो, बता दो ना। तो उन्होंने कहा कि चुप, इशारे से उन्होंने चुप कराने की कोशिश किया कि कहीं बच्चे डर ना जाएं। मैंने कहा अरे बताओ ना चाचा, आप बताओ, बुआ नहीं बताएगी।
हम्म।
तो चाचा ने बताया कि जिसको तुमने देखा था वो हमारे गांव में उसको छप्पन दीवार बोलते हैं। और लोग क्या करते हैं हमारे गांव में ये काला जादू, एक तरीके से ये काला जादू टाइप का ही होता है। दीवालन, अगर आपने नाम सुना होगा तो, नहीं सुना होगा, दीवालन ये भी एक फीमेल एंटिटी होती है, तो उसके बारे में अलग कहीं ना कहीं ये उससे मैच करता है क्योंकि दोनों का काम सेम होता है।
जी, ये भी नहीं सुना है। हम्म।
क्या करते हैं कि सिद्ध करने के बाद आप किसी के भी घर से सोना चांदी कुछ भी आप उनसे, उनके घर से आप चुरा के अपने पास मंगवा सकते हो।
यानी कि वो जो डोल है, डोल लेकर आएगी
डॉल, डॉल लेके आएगी वो।
या फिर वो डोल किसी को अपने वश में करेगी, वो लेके आएगा, क्या होता है?
नहीं, वो वो डॉल लाएगी, वो चाहे जैसे लेके आए, लेकिन किसी को पता नहीं चलने देती है वो।
हम्म।
कैसे वो डॉल जाती है कहाँ, जो उसको सिद्धि किया रहता है उसे भी नहीं पता चलता, और जिसके घर से वो लेके आती है उसको भी नहीं पता चलता।
यानी कि जिसने भी भेजा उसका काम हो जाएगा, बट कैसे होगा वो किसी को नहीं पता।
हाँ। हाँ, वो चीज़ नहीं पता चलेगा।
तो आ, आप जो थे या फिर जो आपके सब्सक्राइबर थे जिन्होंने आपको स्टोरी शेयर की, उनको वो दिखी, तो उनके ऊपर भी किसी ने छोड़ा होगा?
जी। हम्म। नहीं, ये देखिए, ये छोड़ने वाली बात इसमें नहीं है। अभी कहानी में है आगे कि आखिर वो डॉल उन्हें दिखी तो क्यों दिखी, और अभी आगे आप सुनोगे ना तो कहोगे भाई ये तो हमने सोचा ही नहीं था।
अच्छा, आगे है। जी। हम्म, बताओ भाई।
तो अब उसके चाचा ने बताया कि भाई ये जो डॉल है इसको छप्पन दीवार बोलते हैं और हमारे गांव में ये काफ़ी फेमस है, और अगर ये ए, मतलब कि इसको अगर सिद्ध कर लिया जाता है तो ये गांव में उसी के घर में जाती है जिसके घर में काफ़ी ज़्यादा पैसा हो, क्योंकि अगर वो चुरा रही है तो उसे भी नहीं पता चलेगा कि भाई ये आखिर पैसा हमारे यहाँ से गायब हुआ या फिर अनाज हो गया या कुछ भी। तो ऐसी जगह से वो चुराती है जहाँ जिसका काफ़ी ज़्यादा भंडार हो, वहाँ से ये करती है। तो ये चीज़ है। तो हम बुआ ने कहा कि अच्छा ठीक है, अब जाओ तुम लोग, अब ये सब बात छोड़ो, घर में अब शादी का माहौल है तो तैयारी वैयारी करो अपना। तो इसके थोड़ी देर के बाद चाचा ने कहा कि अच्छा ठीक है, मैं जा रहा हूँ भाई बिटिया के लिए गहने वहने लेने के लिए। तो जो बुआ की लड़की थी वो अच्छे से जानती थी कि हमारा फैमिली बैकग्राउंड कैसा है, भाई ज़्यादा पैसे वाले नहीं थे वो। तो उन्होंने बोला उनकी लड़की ने कि यार आपके पास इतने पैसे कहाँ हैं गहने लेने के लिए, और काफ़ी बड़ा रिश्ता था वो।
जी।
तो गह तो उन्होंने कहा अरे तू क्यों टेंशन ले रही है, हमने लोन ले रखा है, उधार ले रखा है। तो कहा कि आप उधार लेके मेरी शादी क्यों करोगे?
हम्म।
कहे कि बेटी तू नहीं जानती काफ़ी बड़ा रिश्ता है। तो ये सारी चीज़ें हुई। तो उन्होंने चाचा ने क्या बोला, बुआ को भी साथ ले जाने के लिए वो बोल रहे थे, लेकिन मेरी बुआ वो आँख दिखा रही थी चाचा को। फिर उन्होंने जब चाचा नहीं समझे तो उन्होंने साफ बोला कि यार ऐसा मैं नहीं जाऊंगी। फिर उन्होंने साइड में थोड़ा से कहा, साइड आके कि अरे भूल गए क्या, अभी वो अकेले, ये लोग अकेले हैं, फिर ये लोग को दिक्कत होगा।
हम्म।
मुझे लगा यार बुआ किस बारे में बात करी कि इनको दिक्कत होगा, वो ये लोग अकेले हैं। तो चाचा कहे अच्छा अच्छा ठीक है बच्चों, एक काम करते हैं कि मैं मैं चला जाता हूँ और बिटिया को भी साथ ले जाता हूँ और शाम तक हम लोग घर आ जाएंगे।
हम्म।
तो बुआ जी रहेंगी, भाई अपना क्या क्या कराना है, सजावट क्या करानी है, वो सब बुआ जी देख लेंगी। कहा ठीक है आप लोग जाओ। उसके बाद क्या हुआ कि अपना घर का सारा काम हुआ और शाम तक आ गए चाचा जी भी घर। लेकिन रात को अब जब ये स्टार्ट हुआ, इधर ही से मेन कहानी स्टार्ट होती है कि जब मैं सो रहा था तो मुझे ऐसा लगा कि जैसे कोई ऐसे स्क्रैच नहीं करता है अपने नाखूनों से दीवार को या फिर कुछ ऐसी चीज़, तो वो मेरे कान में चुभ रही थी।
हम्म हम्म। जी।
और उस टाइम रात के आई थिंक बारह के ऊपर ही हो रहा था, बारह बजे के ऊपर ही हो रहा था। तो मैं उठा तो मुझे ऐसा लगा किचन के पास आवाज़ आ रही है। मैं किचन के पास गया तो देखा कोई नहीं था वहाँ। मैंने कहा यार ऊपर से गांव था, अंधेरा तो था ही पूरा, चांद की रोशनी में ही सारा चीज़ दिख रहा था जो भी थोड़ा बहुत। किचन में देखा कोई नहीं। मैं जैसे ही वापस आ, सोचा कि यार चलो अब चलता हूँ, कोई है नहीं। तभी मुझे ऐसे ऐसा साउंड आया जैसे कोई झाड़ू लगा रहा है, साफ छत पे साफ कर रहा है रात को।
हम्म। रात को वो भी।
भाई मैं कहा यार ये रात को कौन लगा रहा है। अब जहाँ पे मैं था किचन, वो सेकंड फ्लोर, थर्ड फ्लोर पे वो झाड़ू की आवाज़ आ रही थी।
जी।
मैं डर तो लग रहा था कि यार रात को झाड़ू कौन लगा रहा है। जब मैं गया, आप यकीन नहीं मानेंगे, वही डॉल झाड़ू लगा रही थी।
जी।
अरे भाई।
भाई उस टाइम <laughs> मतलब हुआ ये कि जब मैंने देखा कि वो डॉल झाड़ू लगा रही है और मतलब कभी मैंने अपनी लाइफ में सोचा नहीं था कि मैं ऐसा सीन कभी देख पाऊँगा। अब इतना मैंने देखा और वो डॉल अचानक मेरे और तुरंत इतना देखा, मतलब ऐसा मुड़ के वो देखी ना डॉल कि मैं कंट्रोल ही नहीं कर पाया। ऐसा लगा कि मेरी बॉडी से ना पूरा एकदम वेट निकल गया, एकदम हल्की हो गई मेरी बॉडी और मेरा सर घूमने लगा और मैं एक बार चीखा और चीखने के बाद मैं सीढ़ी से लुढ़कते हुए नीचे गिर गया। सर पे मेरे चोट आया और मैं बेहोश हो गया। लेकिन बेहोश होते होते मैंने देखा कि मेरे चाचा जी तुरंत आए दौड़ते हुए। उस टाइम सब, क्योंकि सेकंड फ्लोर पे मेरे चाचा थे और मैं लुढ़कते हुए थर्ड से सेकंड फ्लोर पे गिरा।
हम्म।
तो आवाज़ मेरी किसी ने अभी नहीं सुनी थी, लेकिन चाचा जी पहले आए और वो डॉल ना खड़ी हुई थी सीढ़ी से, वो देख रही थी।
हम्म।
तो उन्होंने चिल्ला कर कहा कि ए यहाँ क्या कर रही है तू, जा अपना काम कर। इतना उन्होंने बोला तो वो डॉल चुपचाप चली गई और फिर मेरी आंख बंद हो गई, मुझे नहीं याद। फिर उसके बाद डॉक्टर आया, उसने मलहम पट्टी किया। फिर मुझे दूसरे दिन जब थोड़ा सा होश आया तो मैंने चाचा से भी बोलने की कोशिश की कि चाचा जी मैंने रात को देखा उस डॉल को। तो उन्होंने कहा बेटा वहम होगा तुम्हारा, ये छोड़ो ये सारी बातें।
हम्म।
मैंने बुआ से भी बोला, बुआ ने भी ये बात टाल दी, कह रहे वहम है तुम्हारा बेटा, तुम उस टाइम की बात याद करके अभी तुम्हें वही लग रहा होगा। किसी ने यकीन नहीं किया मेरी बात का। मेरे सभी दोस्त लोग छत पे बैठे हुए थे, तो उन्होंने बोला कि और भाई विशाल भाई ठीक है, कैसा बताओ क्या हुआ था यार, तुम क्या देख लिए थे रात को, क्या ज़रूरत पड़ गई तुम्हें चढ़ने की।
हम्म।
तो बैठ के मैंने बताया कि भाई मैंने ना उसी डॉल को देखा था रात को। तो उन्होंने कहा डॉल को देखा था? मैं मैंने कहा भाई मैंने उसको झाड़ू लगाते हुए देखा। कहे कि भाई पागल है क्या यार, झाड़ू लगाते हुए उसको देखा। कहे भाई यकीन मान लो मेरा, नहीं तो मैं क्यों जाता छत पे। अब मेरी हालत तो भाई ख़राब थी, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे शक हो रहा था कि मेरे बुआ और मेरे चाचा जी मुझसे कुछ छुपा रहे हैं। मैंने अपने दोस्तों से भी बोला, मैंने कहा देखो भाई तुम लोग मेरे दोस्त हो, तुम लोगों को मेरा साथ देना होगा कि आखिर ये मेरे बुआ और ये चाचा जी क्या छुपा रहे हैं।
हम्म।
उन्होंने बोला ठीक है भाई हम लोग निगरानी रखेंगे। अब तो उसी दिन रात की बात है, मैं आपको ज़्यादा डिले नहीं, मैं मेन मेन इवेंट बताऊंगा जो काफ़ी स्केरी है।
जी।
अब उस दिन रात को क्या हुआ कि हम सभी दोस्त एक ही रूम पे सो रहे थे। मैंने कहा कि भाई 12 बजे के बाद ही वो निकलती है, तो हम लोग 12 बजे के बाद निकलेंगे। हम लोग क्या हुआ कि रात को 12 बजे के बाद उठे। मैंने कहा कि भाई, और जो चार दोस्त थे मेरे और हम उसको मिला के पांच थे, तो मेरे जो तीन दोस्त थे वो सो रहे थे, सिर्फ हम दो गए हुए थे, विवेक और मैं।
जी।
हमने कहा चलो भाई चलते हैं। मैंने क्या देखा कि पहले किचन से साउंड, बर्तन जैसे कोई धुल रहा है उसका साउंड आ रहा था।
मैंने कहा यार कौन है? हमने देखा कि वो डॉल बर्तन धुल रही थी।
हम्म।
तो मेरा दोस्त जो विवेक था वो मतलब देख के कहा भाई यार ये कैसा मतलब अजीब सा नज़ारा है कि मैं पहली बार अपने जीवन में देख रहा हूँ कोई डॉल बर्तन धुल रही है, झाड़ू लगा रही है, कैसा मतलब है। फिर हम लोग शांत थे, वो डॉल कुछ नहीं बोली, वो निकल के गई जहाँ पे गोदाम होता है ना गांव में, गेहूं चावल रखते हैं, वो वहाँ पे गई।
जी।
वहाँ पे जाने के बाद वो गेहूं खाने लगी। गेहूं खाने के बाद वो सीधा गई बुआ जी के कमरे में।
हम्म।
बुआ जी का कमरा बंद था, तो वो कुछ देर तक खड़ी रही एकदम शांत, कुछ भी नहीं बोला उस वो डॉल। और फिर उसके बाद वो आगे चाचा जी के रूम पे गई। चाचा जी का रूम खाली था, हम लोग खड़े होके देख रहे थे।
हम्म।
वो चाचा जी को उठा रही है, मतलब बाल ऐसे ऐसे खींच रही थी। तो चाचा जी ने जब देखा तो कहे कि यार सच में मैं तुमसे बहुत परेशान हो चुका हूँ, तुमने मेरा जीना हराम कर रखा, तुम सोने भी नहीं देती हो, बस दिन भर काम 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 ही मांगती रहती हो तुम, मैं थक चुका हूँ, मैं सच बोल रहा हूँ कि बस कुछ दिन और बिटिया की शादी हो जाए, मैं तुम्हें फेंक आऊँगा मैं उसी अघोरी के पास।
हम्म। हम्म। हम्म।
कहा कि यार अघोरी के पास? हम लोग सुन रहे थे कि भाई आखिर पूरा जानना है तो हमें शांति से देखना पड़ेगा सब। अब उसके बाद उन्होंने क्या किया, किचन में गए, आटा गूंदा हुआ रखा था वो, और उन्होंने क्या किया ना, उसमें गेहूं ढेर सारा मिला दिया, पूरा मिक्स करके बोला कि ये ले, इसको तू अलग कर अब बैठ के। वो डॉल क्या हुआ, बैठ के अलग करने लगी। हम देख रहे थे कि मुश्किल से 20 मिनट में उसने पूरा गेहूं आटा गूंदा हुआ था अलग करके उस आटे को वो खा गई। खाने के बाद अब वो सीधा बुआ जी के रूम पे जब जाने के लिए हुई तो रूम तो बंद था, विंडो था साइड में, वो विंडो से चली गई।
हम्म। हम्म।
हमने क्या विंडो से क्या देखा कि बुआ जी जो हैं वो लेटी हुई हैं। अब मैं अपनी लाइफ का सबसे ख़तरनाक जो मैंने देखा, एक तो ये डॉल, ऊपर से जो आगे जो होने वाला था बुआ जी के साथ वो और ख़तरनाक। मैंने क्या देखा कि वो डॉल जो है, बुआ जी रात को सो रही थी तो उन्होंने, उनके बाल काफ़ी लंबे हैं, वो अपने पूरे बाल को ऐसे खुला छोड़ा हुआ था, तो बेड से उनके बाल नीचे आ रहे थे। वो डॉल उनके बाल को खा रही थी।
बाल खाने लग रही थी।
हाँ, अब बुआ को पता भी नहीं। वो हमने जब देखा कि यार ये तो बुआ जी के बाल खा रही है और बुआ को पता भी नहीं चल रहा। मैंने और विवेक ने मिल के दरवाज़ा झटके से खोला और उसके बाद उस डॉल को अलग करने लगे। वो उस डॉल के अंदर हमसे ज़्यादा जान थी या फिर हम कमज़ोर थे, हमें नहीं पता, लेकिन वो डॉल इतनी मजबूती से बुआ जी का बाल अपने मुंह से उसने दबा के रखा था कि हम लोग जब खींचने लगे ना तो बुआ के आ, आप यकीन मानिए इतना गुच्छा पूरा बाल उनके सर से निकल गया।
हम्म।
मेरी बुआ ज़ोर से दर्द के मारे चीखने लगी। तभी चाचा आ गए, मेरे दोस्त आ गए। मैंने कहा कि चाचा देखिए ये क्या हो रहा है, ये ये डॉल कौन है और आप लोग क्या क्या छुपा रहे हो हमसे, ये बताओ। चाचा ने कहा कि पहले उस तुम डॉल को छो
हम्म।
चाचा ने सबसे पहले आते ही यही बोला कि भाई तू पहले उस डॉल को छोड़। डॉल को हमने वो छोड़ दिया और उसके वो तुरंत गए किचन से और वही आटा गूंदा हुआ। मुझे लगता है कि वो पहले से ही जानते थे कि हमें कब इसको कैसा काम देना चाहिए। आटा वो गूंदा हुआ पहले से रखते थे।
हम्म।
उन्होंने क्या किया, जैसे हमारे ये हेयर्स हैं, छोटे छोटे बाल उसमें ढेर सारे, उन्होंने उसमें मिला के पूरा उसको आटे में गूंद दिया और बोला कि उसको छोड़ो, ये काम करो, आटा और ये बाल दोनों अलग अलग करो इसको।
जी।
वो डॉल एकदम छोड़, एकदम शांत हो गई और बाल को अलग करने लगी। फिर
कोई नहीं, रुक।
ज़्यादा लगातार होने लग जाए।
हम्म।
फिर इसके बाद हमने क्या किया कि चाचा से हम जब थोड़ा सा माहौल शांत हुआ, मैंने चाचा से बोला और बुआ से भी बोला कि अब आप मुझे सच सच बताओ कि ये है क्या चीज़ और ये आप लोगों के घर में क्या कर रही है, नहीं तो मैं फिर यहाँ से चला जाऊँगा।
हम्म।
तो उन्होंने चाचा जी ने और बुआ ने फिर पूरी सच्चाई बताई। साथ में बुआ की लड़की भी थी, उसने भी सुना कि हमारे पास भाई पैसे नहीं थे, घर से बड़ा रिश्ता तुम्हारे लिए आया था, काफ़ी बड़े घर से, हमें लगा कि ये रिश्ता हमें हाथ से जाना नहीं देना चाहिए, तो हमने पहले उधार लेने की कोशिश की गांव वालों से, लेकिन सबने साफ मना कर दिया।
हम्म। जी।
हमें कुछ भी नहीं पता चला तो हम गए एक तांत्रिक या एक अघोरी बोल सकते हो आप, हम उसके पास गए। वो गांव से काफ़ी दूर एक बड़ा सा बरगद का पेड़ है, एक पुरानी सी झोपड़ी टाइप में, वो वहाँ रहते हैं।
जी।
हम लोग उनके पास गए तो हमने उनसे सारी बात बताई, अपनी समस्या कि भाई हमारी बिटिया है और महाराज आप कुछ करके बस हमें ऐसा करिए कि हमारे पास जल्दी से जल्दी पैसा आ जाए।
हम्म।
तो उन्होंने बोला कि पैसा तो जल्दी आ जाएगा, लेकिन ये है कि उसकी एक अवधि है, तुम्हें छः महीने के भीतर ही तुम्हारा सब काम होगा, जो काम तुम बोलोगे वो सारा काम होगा। उन्होंने बोला ठीक है। तो उन्होंने छप्पन दीवार हमें बताया, वो एक हमें गुड़िया दी से, तो
कंटिन्यू। आने तो कोई नहीं, थोड़ी बहुत आवाज़ चले।
तो तो उस टाइम उन्होंने हमें छप्पन दीवार के बारे में बताया।
हम्म।
तो छप्पन दीवार, जैसा मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि एक गुड़िया होती है ये, तो हमें उस उन्होंने गुड़िया दी और बोला कि ये छः महीने तक तुम्हारे पास रहेगी और छः महीने के अंदर अंदर तुम मुझे वापस कर देना, नहीं तो ये तुम्हारा विनाश करके रहेगी।
हम्म।
और इसको काम देते रहना, कुछ ऐसा काम देना कि उसमें ये अर्जी रहे।
तो बोले कि ठीक है महाराज। तो उन्होंने कहा कि भाई अब हम ऐसा है, तो बुआ की लड़की ने कहा मैं अब नहीं करूँगी शादी, क्योंकि आप लोगों ने जो पैसे ये जो है ये सब चोरी के हैं।
हम्म।
तो बुआ ने बताया कि बेटा जो तुमने उस दिन रास्ते में डॉल को उस टाइम देखा था, तो मैंने उस टाइम इसको पैसे लेने के लिए भेजे थे।
हम्म।
और अगर कोई इसको देख लेता है बाई चांस, अगर मिस्टेक अगर किसी ने उसको देख लिया तो
जी।
बाई चांस अगर उसको किसी ने देख लिया तो आपके आंखों के सामने से पलक झपकते ही तुरंत वो गायब हो जाएगी, आपको पता भी नहीं चलेगा।
हम्म।
तो आप मान सकते हो कि अगर वो चोरी करने गई और अगर मा, मालिक ने अगर देख भी लिया, वो पलक झपकते ही गायब हो जाएगी, उसे पता भी नहीं चलेगा किसने भेजा था और कहाँ से ये आई थी।
जी।
तो ये सारी चीज़ें हुई। फिर उसके बाद वो सारे पैसे जब हो गए यूज़ में, तो उन्होंने फिर अघोरी को वापस किया डॉल, और उसके बाद फिर उन्हीं पैसों से बुआ की लड़की की शादी हुई।
हम्म।
लेकिन यही है कि जो मैंने अपनी लाइफ में ये बुआ जी ने जो किया, मुझे यकीन अभी भी नहीं हो रहा कि मैंने जो अपनी लाइफ में वो सारी चीज़ें महसूस की, वो देखा, तो यकीन तो अभी भी नहीं हो रहा कि दुनिया में अभी भी मतलब ऐसी ऐसी एंटिटीज़ हैं, ऐसे ऐसे टोने टोटके हैं कि हमारे दिमाग के तो ऊपर से ही जाता है, वो हमने कभी सुना भी नहीं।
जी।
तो ये थी स्टोरी जो छप्पन दीवार की थी।
अ, इसका नाम छप्पन दीवार क्यों है, कुछ आपको है आइडिया?
आइडिया तो देखिए एक तरीके से आप ये बोल सकते हो ना कि जैसे सात समुंदर पार बोलते हैं ना कि भाई हमारे अंदर इतनी शक्ति है कि हम सात समुंदर पार से भी कहीं से कुछ भी हम लेके आ सकते हैं, बोलते हैं ना।
हम्म। हम्म।
तो ये डॉल का भी कहीं ना कहीं वही काम है कि छप्पन दीवार, क्या आपके सामने हर्डल्स है, छप्पन दीवार है, आप उसको क्रॉस करके आप कोई भी काम बोलो हम वो ला के आपको देंगे।
हम्म, समझ गया।
तो एक तरीके से ये है, अगर मेरे अकॉर्डिंग जितना मुझे पता है कि इसको छप्पन दीवार नाम इसलिए ये पड़ा।
जी भाई। मतलब आपके अकॉर्डिंग, और मुझे भी सही लग रहा है जिस हिसाब से आप बता रहे, शायद ये हो सकता है।
हाँ। हाँ।
इसके बाद भाई आ, मैं आपसे थोड़ा सा जानना चाहूँगा, जैसे आपने बताया कि इसके बारे में लोग पता करना थोड़ा मुश्किल है कि किसने भेजा, क्योंकि गायब हो जाती है तुरंत।
हम्म हम्म।
इसके अलावा क्या कोई और भी ऐसी एंटिटी है जिसके बारे में पता करना थोड़ा सा मुश्किल है कि किसने भेजी है, क्या है, कहाँ से आई है?
देखिए थोड़ा सा तो नहीं, लेकिन मैं बता सकता हूँ कि पूरी तरीके से मुश्किल हो जाता है, जो मैं नेक्स्ट एंटिटी के बारे में आपको बताऊँगा कि नॉर्मल अघोरी तांत्रिक तो गारंटी कि उस उनके बारे में वो जान ही नहीं सकता कि आखिर ये एंटिटी है कौन और हमें इसका काट करने के लिए कौन सा प्रयोग करना चाहिए।
क्या है भाई वो? हम्म। जी।
इसका काट सिर्फ वही कर सकता है जो 12 सालों से लगातार या उसके ऊपर माँ काली की उसने सेवा की हो और माँ काली की सिद्धि या उनकी कृपा और आशीर्वाद उस अघोरी के ऊपर हो। और ये अघोरी और कपालिक, अगर आप कपालिक के बारे में जानते होगे और अघोरी के बारे में, दोनों में डिफरेंस होता है। तो डिफरेंस मैं नहीं बताऊंगा, लेकिन दोनों ज़मीन आसमान का अंतर होता है, बस इतना मैं बताऊंगा। लेकिन पहले मैं अपने सब जो भी व्यूअर्स देख रहे हैं तो मैं यही कहूँगा कि भाई देखो, मैं भी ज्ञान का भंडार मेरे अंदर नहीं है, तो छोटी-मोटी मिस्टेक्स अगर होती हैं तो प्लीज़ उसके लिए मैं पहले से ही सॉरी बोल रहा हूँ कि यार आप लोग इग्नोर करना।
जी।
तो मुझे जहाँ तक नॉलेज है कि अघोरी और कपालिक ये बिल्कुल अलग होते हैं।
जी।
ये क्या करते हैं, अघोरी जो मिलता है वो शांत स्वभाव का होता है, अघोरी।
हम्म।
वही कपालिक जो होता है ना, उसके जो इरादे होते हैं या फिर जो उसका वो थोड़ा सा दुष्ट टाइप का होता है।
हम्म।
कपाल जो अघोरी होता है ना, वो आपको शांत स्वभाव और आपको एक सात्विक तरीका बताएगा कि हमें अगर मान लीजिए कोई लेडी है, अगर उसको प्रेग्नेंट अगर वो नहीं हो रही है या कुछ प्रॉब्लम्स है, तो वो अघोरी के पास जाएगी तो अघोरी उसको नॉर्मल सी सात्विक चीज़ें बताएगा कि भाई पूजा पाठ करो या फिर ये लो भस्म लो, ये करो, आप हो जाओगे।
सात्विक, जी। हम्म। यानी कुछ ऐसी चीज़ें बताई जिससे दूसरों का कोई नुकसान ना हो।
जी, वही चीज़ है। अगर आप यही कपालिक के पास जाओगे ना, तो वो बोलेगा पहले मुझे बकरा ला के दो, मुर्गा काटो, फिर मुझे इसकी जान चाहिए, उसकी जान चाहिए। कहीं ना कहीं वो ऐसा करते हैं।
जी।
तो अब जो एंटिटी के बारे में बता रहा हूँ ना, ये तो गारंटी कि आप लोगों को पसंद आएगा, आपको भी पर्सनली मुझे भी पसंद है और आपको तो पसंद आएगा ही।
जी।
आ, जैसे माँ काली के बारे में सब लोग जानते हैं भाई, हमारे हिंदू धर्म में है, और ये भी जानते हैं और ये भी जानते हैं कि माँ काली का रूप कितना ज़्यादा ख़तरनाक होता है। और ये इनके जो सेवक गण होते हैं, योगिनी, पिशाचिनी, कर्ण पिशाचिनी, ढेर सारे ऐसे एंटिटी होती हैं।
हम्म। हम्म। जी। कर्ण पिशाचिनी। जी।
तो जो इनके जो दो मेन होते हैं, इनके जो सेवक गण में जो ढेर सारे होते हैं, लेकिन माँ काली के जो दो मेन होते हैं, एक होती है योग माया और एक होती है माता मदानन।
हम्म। जी।
तो जो माता मदानन है, उनकी भी सेवक गण होते हैं, उनके तट पर 360 मसानियाँ उनके तट पे रहती हैं उनकी सेवा करने के लिए माता मदानन का।
जी।
तो अब जो 360 मसानियों में भी जो सबसे ज़्यादा तीन जो सबसे शक्तिशाली हैं, हार्ड मसानी, गोंगन मसानी और ठाकुरी मसानी, ये तीनों एकदम पावरफुल एंटिटी हैं कि, और ये तीनों का काम अलग है।
हम्म।
तो थोड़ा सा मैं आप लोगों को इनके बारे में एक एक लाइन बता देता हूँ कि आखिर है किस लिए, ये जानी क्यों जाती हैं।
जी।
पहला तो गूंगन मसानी।
हम्म।
गूंगन मसानी नाम से ही पता चल रहा है कि गूंगन यानी जो गूंगी हो।
हम्म।
तो अगर ये एक ऐसी मसानी है कि अगर किसी के ऊपर अगर ये छोड़ा जाए, और इसको कोई नॉर्मल तांत्रिक अघोरी तो छोड़ ही नहीं सकता, इसको केवल 12 साल के ऊपर जिसने माँ काली की सेवा की हो या फिर उनका आशीर्वाद हो, कपालिक या अघोरी, वही ये मसानी को छोड़ सकता है। और वही मतलब कि ज़रूरी नहीं कि सेम जिसने किया वही उसका काट करे, ऐसा नहीं है। हाँ, अगर कोई दूसरा अगर इसका काट कर रहा है तो वो भी 12 साल के ऊपर हुआ, माँ काली का आशीर्वाद उसके ऊपर होना चाहिए। बाकी दुनिया में कोई ऐसा है नहीं कि उसका काट कर सके।
जी।
तो गूंगन मसानी ये होता है कि जिसके ऊपर छोड़ा जाता है वो पता ही नहीं चलता है कि आखिर ये आखिर कौन सी एंटिटी है जो इसकी बॉडी में पॉजेस्ड हुई है, क्योंकि ये कर्ण पिशाचनी, योगिनी और मुंजा, ब्रह्म राक्षस और डाकिनी, साकिनी, ये किसी का भी ऐसा बिहेवियर ऐसा पॉजेस्ड करने के बाद करेंगी ना कि जो नॉर्मल तांत्रिक अघोरी हैं वो यही सोचेगा कि यार लगता है ये मुंजा है, तो चलो मुंजा का काट इस पे प्रयोग करते हैं।
जी। हम्म।
नहीं ये आई थिंक डायन है, नहीं ये ब्रह्म राक्षस है। मतलब अलग अलग एंटिटीज़ की जो काट करने वाला है ना वो भी कंफ्यूज हो जाएगा, तो जिससे बैड इम्पैक्ट पड़ेगा ह्यूमन बॉडी पे जिसको पॉजिटिव उन्होंने किया है।
जी।
और ये तीनों की अवधि 20 दिन की होती है। अवधि इन द सेंस कि अगर किसी के ऊपर छोड़ा गया तो 20 दिन के अंदर ही उस इंसान की डेथ हो जाएगी। गूंगन मसानी अगर छोड़ा जाता है तो गूंगन मसानी क्या करती है, हमारे बॉडी को धीरे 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 वक्त के साथ साथ वो एकदम अंदर से सड़ा देती है, एकदम पूरी बॉडी गलने लगती है, अंदर एकदम कमज़ोर और गलते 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 बीसवें दिन उस इंसान का काम तमाम हो जाता है। दूसरे नंबर पे आती है हार्ड मसानी। हार्ड मसानी ये होता है, नाम से ही पता चल रहा है, हार्ड यानी हड्डी।
जी।
अगर इन पे, अगर इन मसानी को अगर किसी पे छोड़ा जाता है तो भाई साहब वो उसके पूरी बॉडी का ना,
जी।
तो जो हार्ड मसानी होती है,
अभी शाम का टाइम है ना तो ज़्यादा है, जब आप आए थे तब नहीं था।
हम्म, अरे कोई दिक्कत नहीं, हाँ, तो जो हार्ड मसानी है, अब ये हार्ड मसानी नाम से ही पता चल रहा है कि हड्डी, तो अगर इस इनको अगर किसी इंसान पे छोड़ा जाता है तो उसकी बॉडी का ऐसा कोई हड्डी वाला पार्ट नहीं बचता कि वो उसको ख़राब ना कर दें।
जी।
बीस दिनों के अंदर अंदर उसके पूरी बॉडी का जोड़ जोड़ इतना उसमें दर्द भर देती हैं, अंदर से खोखला कर देंगी को इंसान का ऐसा लगेगा कि पूरी हड्डी में दर्द है, और धीरे धीरे उनकी पूरी हड्डी गल जाएगी, सड़ जाएगी और उसकी भी डेथ हो जाएगी। ठाकुरी मसानी, अच्छा काम ये होता है ठाकुरी मसानी का कि अगर आपके घर में किसी ने ब्लैक मैजिक कर रखा है, चाहे जितना बड़ा ब्लैक मैजिक हो, ठाकुरी मसानी को अगर आपके घर पे अगर छोड़ दिया जाए तो वो आपके छत पे पहरेदारी करती हैं,
जी। यानी वो एक तरह से गार्ड करेगी हम।
गार्ड का, हाँ, वो कोई नुकसान नहीं पहुंचाती, पहली बात। ठाकुरी मसानी क्या करती हैं, वो आपके घर को सिक्योर करेंगी, मतलब चाहे जितनी बड़ी एंटिटी हो, वो आ, आपके घर में ना करने ही नहीं देगी बुरा इम्पैक्ट, वो पढ़ने ही नहीं देंगी, उसको रिवर्स कर देंगी। तो ये होता है।
हम्म।
तो अब जो मैं जल्दी से टाइम नहीं लूँगा ज़्यादा, तो अब मैं जो आपको बताऊँगा ना वो गूंगन मसानी के ऊपर मैं बताने वाला हूँ।
जी।
ये स्टोरी जो है ये गूंगन मसानी के ऊपर है।
गोंगन मसानी के बारे में। जी भाई।
हाँ, तो देखिए ये कहानी जो है ये मेरी नानी ने मुझे बताया था, पहले ही बताता हूँ आपको।
जी।
और कोलकाता की ही बात है। मेरी नानी कोलकाता में कोलियरी का काम करती थी, जो कोयले का खदान होता है, वहाँ पे मेरी नानी काम करती थी।
हम्म।
तो उस टाइम आपको ये भी बता दे जाऊँ, जगह का भी नाम बता देता हूँ, बोगड़ा चट्टी आसनसोल में है, यानी कि कोलकाता में आसनसोल, आसनसोल के अंदर बोगड़ा चट्टी ये एरिया का नाम है। भाई ये रियल है, इसलिए कोई ऐसा नहीं कि हाँ भाई फेक है।
हम्म।
और उस जगह में मेरी नानी करती थी काम, तो वहाँ पे क्या है ना कि शमशान घाट एक है बोगड़ा चट्टी से थोड़ी दूरी पे, लेकिन वो एरिए में एक आदमी था। अब मेरी नानी ने बाद में मुझे बताया था कि कैसे कैसे उनको पता चला। तो जो मेरे नाना थे, अब जैसे होते हैं भाई बुज़ुर्ग लोग हैं, तो गांव का हम जिस एरिया में रहते हैं हमें पता होता है कि भाई इसके घर में ये चीज़ हुआ है, कहीं ना कहीं किसी ना किसी के थ्रू हमें पता चल जाता है। तो अब नानी ने मुझे जितना बताया तो मैं उसके अकॉर्डिंग आपको बताता हूँ कि उस गांव में बोगड़ा चट्टी में एक आदमी रहने के लिए आया अपनी फैमिली के साथ, और वो मुंबई का रहने वाला था। उसके घर में कुछ आ, मतलब कि मुंबई में जहाँ वो रहता था, कर्जे इतना ज़्यादा उसके ऊपर कर्जा हो गया था, उसने लोन ले रखा था। वो छोटा सा मेडिकल स्टोर में काम करता था और मुंबई जैसे बड़े सिटी में वहाँ पे फैमिली को रह के और अकेले इंसान कमाने वाला, वो भी मेडिकल स्टोर में या कोई दस बारह हज़ार की नौकरी अगर पा रहा है तो नहीं चला सकता घर, ठीक है।
जी।
कम से कम चालीस पचास हज़ार वो भी अगर दोनों मिल के अगर कमा रहे हैं तो सेपरेट महीने का लाख डेढ़ लाख हो तो आप अच्छे से मुंबई जैसे शहर में आप रह सकते हो बढ़िया से। वो बेचारा मेडिकल स्टोर में काम करता था और वो इतना ज़्यादा उधार उसके ऊपर हो गया कि जैसे मुंबई जैसे में होता है गुंडे टाइप के, हफ्ता वसूली करने वाले, उस टाइप के, तो उन, उसने उधार ले रखा था उन लोगों से।
हम्म। हफ्ता वसूली। हम्म।
आए दिन घर पहुँचे रहे, उसकी बीवी पे नीयत ख़राब करें कि भाई तू पैसा दे या फिर हम तेरी बीवी को उठा ले जाएंगे। वो हाथ जोड़ता था और उसकी आ, जो आदमी था उसका एक छोटा बेटा और एक उसकी बेटी थी, दस बारह साल के थे दोनों।
तो हुआ ये कि जब देखा बहुत ज़्यादा उधार हो गया तो उसने बोला कि अगर तू कल तक पैसे का इंतज़ाम नहीं करता तो कल ये तेरा पूरा सामान मैं फेंक दूंगा बाहर और तेरी बीवी को उठा ले जाऊंगा। अब उसके दिमाग में घूमा कि भाई अब मुझे इस जगह को छोड़ के जाना चाहिए। तो वो मुंबई से सीधा आया, कोलकाता में शिफ्ट हो गया।
रातों रात।
हाँ, रातों रात वो अब जैसे, लेकिन वो रातों रात वहाँ के लिए निकल गया, कोलकाता के लिए निकला कि भाई मैं आज़ाद तो हो जाऊँ यहाँ से। वो निकला और फिर ये बोगड़ा चट्टी में आके रहने लगा। तो ये था इसका कि वो क्यों आया और कहाँ से आया था, ये मैंने आपको बता दिया। लेकिन अब वहाँ पे जब ये आया रहने के लिए तो किराया उसका इतना ज़्यादा था कि वो दे नहीं पा रहा था वहाँ पे रहने के लिए। भाई अब वहाँ पे एक पहले एक सरपंच थे, क्योंकि मैं जा चुका हूँ इस एरिए में, तो उनका नाम राम बिलास, हाँ उनका नाम रा, राम बिलास है जो सरपंच वहाँ के थे, और अभी तक वो ज़िंदा हैं, एकदम सौ साल के ऊपर हो गया उनका एज, लेकिन वो अभी तक ज़िंदा।
हम्म। जी।
लेकिन हाँ, इंसान बहुत अच्छे हैं वो।
जी।
हम लोग गए तो हुआ ये कि उन्होंने बोला कि यार भाई ऐसा है कि एक तो जगह भी नहीं थी और प्लस उन्होंने किराया के लिए ज़्यादा ही बताया कि भाई पैसे उसके पास थे नहीं, थोड़े बहुत पैसे थे।
हम्म।
तो उन्होंने बोला कि भाई देखो ऐसा तो है कि मैं तुम्हें दे यहाँ तो नहीं दे सकता, हाँ भाई तुम इतनी दूर से आए हो तो मैं तुम्हें एक जगह बताता हूँ, शमशान घाट के जस्ट सामने एक पुराना सा मकान है, तुम्हें जितना किराया देना हो, जितना तुम्हारे पास हो, कम ज़्यादा जो हो, वो मैं मंजूर करता हूँ, वो भी मेरा ही मकान है, तो ठीक है मैं अपना कर लेता हूँ।
हम्म।
तो पुराना था, उन्होंने कहा कि ठीक है कोई बात नहीं सरपंच जी, हम मैनेज कर लेंगे।
जी।
और इसलिए वहाँ कोई नहीं रहता था क्योंकि भाई शमशान घाट सामने पड़ता था, डर के मारे नहीं आदमी रहता था। उन्होंने और कलकत्ता और कलकत्ता जैसे शहर में भाई काला जादू इतना ज़्यादा कि ऐसे ही लोगों की हालत ख़राब। तो वो अपनी फैमिली के साथ गए तो पूरा धूल मिट्टी था। तो उन्होंने बोला कि आज उनकी वाइफ ने बोला कि यार आप किस जगह आ गए रहने के लिए। उन्होंने बोला कि देखो भाई जितना मेरे पास पैसा था उतना ही भाई मैनेज कर लो, बाद में जब यहाँ मैं नौकरी करने लगूँगा हम लोग कहीं और शिफ्ट हो जाएंगे। उन्होंने एक रूम खाली किया, साफ़ सफाई की और बच्चों को लेके साथ में अपना खाना पीना जो थोड़ा बहुत खा खा पी कर सो गए। उसी टाइम रात को उनकी बीवी को शमशान घाट के पास से सामने से किसी बच्चे की रोने की आवाज़ आ रही थी।
हम्म। जी।
तो उन्होंने जब खिड़की के पास देखा तो एक बच्चा छोटा सा खड़ा होके ना ऐसा लगा कि वो इंतज़ार ही कर रहा था कि वो खिड़की से वो देख रही हैं। तो जब उनकी वाइफ ने जब देखा तो वो ऐसा लगा वो बच्चा उन्हीं की तरफ कब से देख रहा है। वो वो देख रहा था और दर्द से चिल्ला रहा था वो कि कोई उसके पीछे पड़ा हुआ, और डर के वो बार बार पीछे भी देख रहा था। उन्होंने देखा कि एक काले कलर का कोई धोती पहन के आया और बड़ी बड़ी दाढ़ी और बाल थे, वो तुरंत उसको पकड़ के लेके झाड़ियों के अंदर गायब हो गया। ये देख के वो डर गई और तुरंत उसने खिड़की का दरवाज़ा बंद कर दिया। दूसरे दिन वो बताना चाहिए अपने हस्बैंड से, लेकिन उसने कहा कि देखो मैं जा रहा हूँ काम ढूंढने के लिए, अगर कहीं अच्छा काम मिलता है तो मैं चला जाता हूँ।
तो वो चले गए, नहीं बता पाई वो। दूसरे दिन फिर रात को यही हुआ कि फिर से उसको किसी अलग बच्चा इस बार देखा, इस बार कोई लड़की थी।
हम्म।
वो लड़की की चिल्लाने की आवाज़ आई और वो जो आदमी था वो ऐसा उसको पता चल गया था कि इस घर में कौन कौन रहने वाला आया हुआ है और वो ना देख के मुस्कुरा रहा था। और मतलब इतना क्रीपी, जैसे कोई वो जो छोटी बच्ची थी उसके मुंह पे ऐसे हाथ रख के और उसके पीछे से ना वो ऐसे देख के और हंसते हुए देख रहा है कि हाँ अब, अब तुम्हारी बारी आने वाली है।
हम्म।
इतना कह के वो उसको घसीट के लेके चला गया। अब वो डर गई, अपने हस्बैंड से उसने बताया तो उसने बोला अरे तुम्हारा वहम होगा, ये सब कुछ नहीं है। वो बेचारा अपना काम ढूंढने में लगा हुआ था। फिर फाइनली उसको एक दिन आ, राशन की दुकान पे काम मिल गया, अच्छी तनख्वाह भी थी, मालिक बहुत अच्छा था, तो उसके यहाँ वो काम करने लगा।
जी। हम्म।
अब तीसरे दिन चौथे दिन क्या हुआ कि वही कपालिक आया। वो कपालिक था जो शमशान घाट में रहता था और कपालिक का नेचर मैंने आपको बताया कि कैसा था।
हम्म। हम्म। जी।
वो आया, उसने कहा कि भिक्षाम दही, भिक्षा मांगने के लिए कि भाई कुछ हो तुम्हारे पास तो दे दो। तो उस औरत ने दरवाज़ा खोला, तो भाई अकेले रहते थे, तो दोनों बच्चे भी दौड़ते हुए आ गए कि देखते मम्मी कौन है। देखा तो उस अघोरी जो वो जो कपालिक था, सॉरी जो कपालिक था, वो ना उनकी बेटी को बड़े गौर से देख रहा था।
हम्म।
अगर आप जानते होगे उनको, साधिका, हाँ साधिका ही बोलते हैं, जो कपालिक या अघोरी होते हैं उनके जो सहायक होते हैं उसको शायद साधिका बोलते हैं, जो उनके साथ में होते हैं।
हम्म। जी। हम्म।
साधिका का एक रूप होता है, साधिका ही आई थिंक है। तो उस टाइम क्या हुआ ना, वो कपालिक देख रहा था उनकी लड़की को ध्यान से। उनकी वो लेडी समझ गई थी कि किसी और नज़र से मेरी बेटी को देख रहा है।
जी।
उसके बाद ये हुआ कि उसने चावल वावल दिए और फिर वो चला गया कपालिक। अब उसका डेली का हो गया काम, रोज़ डेली आए। पहले तो बाहर तक ही था, फिर दूसरे दिन वो घर के अंदर तक आ गया। फिर उसके तीसरे दिन वो अंदर आके पूरा सीढ़ी उड़ी की तरफ देखने लगा, घर के चारों तरफ कि हाँ क्या है क्या नहीं है। तो बोले अरे बाबा बाहर चले जाओ आप। तो कहा अरे बेटी चोर समझी हो क्या मुझे?
हम्म।
तो उन्होंने कहा नहीं नहीं ऐसी बात नहीं, लेकिन आप बाहर जाइए। बाहर किया और चावल दे के बंद कर दिया दरवाज़ा। उन्होंने उस लेडी ने सोचा आज मैं अपने हस्बैंड को बता के रहूँगी, भाई कुछ ऊंच नीच हो गया बात।
हम्म।
तो फिर हस्बैंड आए, उनसे बात बताई कि ऐसा है जी, ये जो बाबा हैं आते हैं रहते हैं, ऐसा है कि आप भाई आप इनको आके समझाओ कि मैं चला जाता हूँ काम पे, मेरी बीवी बच्चे अकेले रहते हैं, आप मत आया करो।
तो वो कहा अरे छोड़ो यार, कहे जाओ नहीं तो मैं खाना नहीं बनाऊंगी या फिर कुछ कर लूँगी फिर। उन्होंने कहा अच्छा ठीक है जा रहा हूँ। वो गए, शाम का वक्त था, शमशान घाट के अंदर गए तो सिर्फ वही कपालिक बैठा हुआ था। उसको पता था कि ये आदमी आने वाला है। तो बोले क्यों आ गया तू? तो कहे महाराज आपसे कुछ बोलना चाहता हूँ। कहे मुझे पता है तुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन तू जो बोलने आया है तुझसे पहले मैं तेरे बारे में कुछ बताना चाहता हूँ।
हम्म।
तो उधार तेरा जहाँ था वहाँ से तू भाग के यहाँ आया ना? ये सुन के हैरान कि हाँ बाबा। तो कहने लगा कि तू इसी घर पे क्यों रह रहा है, तुझे पता है कि यहाँ पे कोई क्यों नहीं रहता, खाली क्यों है इतना? बोला नहीं महाराज। कहें क्योंकि यहाँ पे शमशान घाट है और डर के कारण यहाँ पे कोई नहीं आता है। तो तूने नहीं सोचा कि मैं इस पुराने खंडहर घर में हूँ तो मुझे इस पे पूजा पाठ कराना चाहिए? क्योंकि भाई कोई भी इंसान होता है घर में अगर नया घर ले रहा है या कुछ भी नया चीज़ ले रहा है, पूजा पाठ कराता है, कुछ भी निगेटिव अगर पावर है तो वो हट जाए।
हम्म। जी।
तो कहा है कि हाँ महाराज कोई मिला ही नहीं मुझे, तो मैं तो किसी को नहीं जानता ऐसा है जो पूजा पाठ करे, अगर हो सके महाराज तो आप ही हमारे घर में प्रस्थान रखो।
हम्म।
लो वही बात हो गई कि जिसको मना करना था खुद ही बुला लिया उसको।
खुद ही बुला लिया। हम्म।
अघोरी के चेहरे, वो कपालिक के चेहरे पे वही शैतानी मुस्कान आई कि चलो भैया मेरा काम तो आसान हो गया।
कापालिक।
बोले ठीक है महाराज आप कल सुबह आप आ जाइए। बोल के वो चला गया। घर पे गया, अपनी बीवी को बताया तो बीवी सर पकड़ के बैठ गई कि यार मैंने तुमको मना किया था, तुम तो उनको इनविटेशन दे के चले आए। उन्होंने कहा अरे कुछ नहीं होता, तुम्हारा वहम है भाई, वो कपालिक है, बुजुर्ग है, हमारे घर आएंगे तो आशीर्वाद ही रहेगा।
हम्म।
क्या ठीक है। सुबह सुबह खाना पीना उनके लिए बनाया गया, वो आए, जो भी अपना उन्होंने कुछ किया पूजा पाठ, उसके बाद खाना पीना खा के बोले कि बेटा ठीक है मैंने सब तो कुछ कर दिया है। दीक्षा बोलते हैं आई थिंक जो देते हैं लास्ट में अघोरी को, कपालिक को, पंडित जी को।
जी।
तो उन्होंने बोला
अ, दीक्षा नहीं, उनको अ, दीक्षा तो जो दक्षिणा दे, दक्षिणा बोलते हैं।
दक्षिणा, दक्षिण सॉरी दक्षिणा बोलते हैं जो देते हैं। तो उन्होंने बोला कि बेटा मेरी दक्षिणा कहाँ है?
जी।
तो उन्होंने बोला कि महाराज मांगिए आप क्या मांगना चाहते हैं।
हम्म।
क्या तू दे पाएगा?
हम्म।
तो कहें कि महाराज देखिए आपसे वादा तो नहीं कर सकता, लेकिन मेरी जितनी यथाशक्ति है मैं उतना ही करूँगा।
हम्म।
उन्होंने बोला नहीं पहले तू वादा कर कि जो मैं मांगूंगा तू वो देगा। उन्होंने बोला नहीं महाराज वादा कैसे मैं, कहे नहीं तू मांग नहीं तो फिर जा, कोई बात नहीं, मत दे दक्षिणा। बोला अच्छा ठीक है महाराज मैं वादा करता हूँ, आप जो मांगोगे मैं दूंगा।
हम्म।
जैसे उसने ये बात बोली, कपालिक ने कहा मुझे तेरी ये बेटी चाहिए।
अरे।
ये सुनते ही पारा गरम, बीवी का भाई उसका तो पहले ही गुस्सा आ रहा था कि मेरा हस्बैंड इसको लेके चला आया। तो उसने कपालिक पे ना थप्पड़ एक मार दिया।
उसकी बीवी ने।
हाँ, कि मैं तो, मुझे पहले ही से शक था कि ये ढोंगी है, ये हमारी बेटी पे गंदी नज़र डाल रहा है। तो उसने कहा कि मूर्ख औरत, तू नहीं जानती कि मैं तेरी बेटी को क्यों ले रहा हूँ, मैं इसको अपनी साधिका बनाना चाहता हूँ।
तो कहें कि महाराज आपका दिमाग तो सही है, हस्बैंड बोला। कहे नहीं मुझे तेरी बीवी चाहिए, वो मुझे तेरी बेटी चाहिए, नहीं तो तू सोच ले कि मैं तुझे बर्बाद करके रख दूंगा।
बेटी।
बोला अरे जाओ, मुझे अपनी बेटी नहीं देना। तो धक्के मार के उसने बाहर कर दिया कपालिक को। कपालिक बोला कि ठीक है, अब तू देख तेरी तेरे जीवन का ना अब वो उल्टा गिनती अब वो शुरू हो चुका है, तो देखना गिड़गिड़ाएगा और ऐसी सज़ा मैं तुझे दूंगा ना कि तू जीवन भर पछताएगा कि आखिर मैंने इसको अपने घर पे बुलाया क्यों और इसको मैंने दक्षिणा दिया क्यों नहीं, इससे अच्छा मैं अपनी बेटी को ही दे देता। कह के वो चला गया। कह हाँ जा जा जो करना कर लियो। दूसरे दिन से वो कपालिक शमशान घाट में नहीं दिखा।
हम्म।
एक दिन हो गया, दो दिन हो गए, तीन दिन, एक हफ्ता हो गया, नहीं दिखा वो।
जी।
तो उनको लगा कि ये लगता है कपालिक डर के मारे भाग गया, झूठा था,
हम्म।
तो निश्चिंत हो गए। लेकिन उनकी बेटी की तबीयत ख़राब होने लगी धीरे धीरे, क्योंकि भाई उसने साधिका के लिए मांगा था, उसने नहीं दिया, और नहीं दिया तो कपालिक को ये अपनी बेइज्जती लगी, ऊपर से थप्पड़ भी मारा।
हम्म।
तो उस कपालिक ने क्या किया, गूंगन मसानी को उनकी बेटी पे छोड़ दिया। अब धीरे धीरे जैसे जैसे वक्त बीतता गया, उनकी बेटी का पूरा बॉडी ऐसा लगा कि जैसे आम होता है ना, आपने आम, जैसे आपने आम देखा होगा, बड़े बड़े आम होते हैं तो उसमें दाग लग जाता है, सेम उसकी बॉडी पे लगने लगा था दाग, बड़े बड़े जगह जगह पे।
जी।
ऐसा लगे कि स्किन वहाँ की पतली होती जा रही है और वो दाग काला काला होता जा रहा है कि अगर आप उसके अंदर ऐसे फिंगर डालोगे ना तो वो फिंगर अंदर घुस जाएगा, इतना ज़्यादा मतलब सड़ जाता है अंदर से।
हम्म। अरे।
तो वो धीरे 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 होता जा रहा था और रहते रहते ना उसकी बॉडी ऐसे पलट जाती थी, भूख भी नहीं लगती थी और एकदम पूरा उसका शरीर सूखने लगा था और अंदर से ना एक गंदी बदबू आने लगती है, इतनी ज़्यादा गंदी बदबू आती है जैसे सड़े हुए मांस की बदबू, क्योंकि अंदर से सड़ रहा है शरीर तो वैसा ही वो बदबू आता है।
हम्म।
चाहे आप जितना नहा लो, धो लो, परफ्यूम लगा लो, वो बदबू जाएगी नहीं। वो धीरे धीरे हालत उसकी ख़राब। तो उन्होंने क्या किया कि जो हस्बैंड था वो अपने मालिक के पास गया, बताया कि साहेब हमारी बेटी की तबीयत बहुत ख़राब है और कोई बाबा उबा हो तो बताइए, तो का क्योंकि मैं काफ़ी इलाज करा चुका हूँ। उसने इससे पहले काफ़ी सारे डॉक्टरों को दिखाया, जितना भी बेचारे ने कमाया सारा खर्चा कर दिया।
हम्म।
मालिक से भी पहले से एडवांस में और भी चीज़ें ले ली पैसे कि भाई मेरी बेटी सही नहीं, मैं आपके लिए फ्री में कर दूंगा, एडवांस में आप मेरे को दे दो। मालिक ने दे दिया, लेकिन फिर भी कोई फ़र्क नहीं। तो उन्होंने बोला कि देखो बेटा, यहाँ पे काला जादू बहुत होता है, ठीक है, तो तुम्हें इसके लिए एक अच्छे साधक के पास जाना होगा, एक अच्छे अघोरी के पास जाना होगा जो तुम्हारी मदद कर सके, क्योंकि मुझे ये लग रहा है कि तुम्हारी बेटी पे ये कोई ऊपरी चक्कर कोई ऊपरी चक्कर है।
जी।
तो अब ये हुआ कि उस उनकी बेटी की ये हालत ख़राब हुए हुए आई थिंक ग्यारह या बारह दिन हो चुके थे। उसके पास सात से आठ दिन मुश्किल से बचे थे, क्योंकि बीस दिन की अवधि होती है।
हम्म।
तो उन्होंने कहा कि ठीक है, मैं अपने कुल जो गुरु हैं वो अघोरी हैं और वो काफ़ी पहुँचे हुए हैं, मैं उनका नंबर तुम्हें देता हूँ, उनका एड्रेस तुम्हें देता हूँ, तुम वहाँ पहुँचो। वो कहे ठीक है। वो अघोरी के पास गए। अघोरी पहले से ही जानता था। अब देखिए इनका इसका भी यही कारण होता है ना, जैसे हम लोग सुनते आ रहे हैं कि यार कोई भी हो, अघोरी या कपालिक चाहे जो हो, जिनके पास पावरफुल सच में वो होती है शक्ति, वो उनको पहले ही पता चल जाता है कि भाई ये आया है बंदा हमारे लिए, किस काम से आया है, कहाँ से आया है, क्यों आया है, इसका क्या मकसद है, तो पता चल जाता है।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे कई सारी ऐसे एंटिटीज़ हैं जो जिसको सिद्ध करने के बाद हमको ये पता चल जाता है।
जी।
तो ऐसे उनको भी पता चल गया। उन्होंने बोला कि तुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, तेरी बेटी पर गूंगन मसानी का वार किया गया है और ये कोई ऐसा ऐरा गहरा तुझे बता ही नहीं सकता, और ये वही उतार सकता है और वही उसी को ही पता।
हम्म।
अब जैसे मान लीजिए कि एक बॉटल है, ठीक है, उस बॉटल के अंदर जो कुछ भी लिक्विड है, अगर आप मतलब कि एक साइंटिस्ट टाइप को हो या फिर आप कुछ भी ऐसा नॉलेज है आपको, कोई प्रोडक्ट है, अब मुझे उसके बारे में जानकारी नहीं, मैं उसको देख के बता ही नहीं पाऊँगा भाई क्या दिक्कत है, मुझे तो सही लग रहा है, लेकिन आपको उस बारे में कई सालों का एक्सपीरियंस है, आप तुरंत देखते ही बता अरे भैया ये तो पानी इसके अंदर ख़राब है, ये ये इसमें ये दिक्कत है।
जी। हम्म। हम्म। जी।
तो उसी टाइप का वो अघोरी जो थे उनको भी बारह साल के ऊपर हो गया माँ काली का वो पूजा करते हुए, उनको भी आशीर्वाद प्रॉपर था और उन्होंने उनकी सिद्धि कर रखी थी।
जी।
उन्होंने बोला कि तुम्हारी बेटी पे गूंगन मसानी का वार किया गया है और ये उसी कपालिक ने किया है जिसको तुमने कुछ दिनों पहले तुम्हारी बीवी ने थप्पड़ मारा था। उसने कहा महाराज मैंने तो आपको कुछ अभी तक बताया भी नहीं, आप तो सब कुछ जान गए। उन्होंने बोला कि ज़्यादा देर मत करो, कल तुम अपनी बेटी को यहाँ इस शमशान में लेके आना, साथ में एक चांदी का कटोरा, बारह तरह की मिठाई और एक ग्लास, हाँ एक चांदी का कटोरा, बारह तरह की मिठाई और एक ग्लास लेके आना, उसमें पानी होना चाहिए, एक ग्लास पानी, ये चीज़ लेके आना और अपनी बेटी को लेके आना।
जी।
उन्होंने कहा ठीक महाराज। दूसरे दिन वो गए, शमशान घाट में बैठाया, चारों तरफ एक मिट्टी का गोल घेरा ही, कोई ऐसा नहीं सिंदूर और वो कुछ नहीं किया, बस मंत्र पढ़ के उसी मिट्टी से ही गोल घेरा बनाया, चांदी का कटोरा सामने रखा, उस लड़की के सामने बारह तरह की मिठाई और उस, उसमें पानी डाल दिया। पानी डालने के बाद उन्होंने कहा कि बेटी तू इसमें हाथ डाल के तो इसको पूरा मिक्स कर दे।
जी।
उन्होंने मिक्स, जब उनकी बेटी ने मिक्स किया तो उसने बोला कि ये तुझे तीन जगह निकालना है, एक जगह, दो जगह और तीन जगह तुझे वो भोग लगाना है।
जी।
किसको लगाना है ये मुझे भी नहीं पता, लेकिन उन्होंने भोग लगाया तीन जगह। उसके बाद उन्होंने कहा कि तू अपने जहाँ जहाँ तूने भोग लगाया,
हम्म,
इसके बाद उस अघोरी ने कहा कि जहाँ जहाँ तीन जगह तुमने ये भोग लगाया है, इसके साइड साइड से तुम मिट्टी उठाओ। मिट्टी उठाने के बाद उसने अप उनके हाथ से वो मिट्टी जब ले लिया तो अपने हाथ में उन्होंने मिट्टी लिया और उसको एक पुड़िया में लपेट कर बारह बार उसके पूरे बॉडी से पूरा उतारा। उतारने के बाद बोला कि उन उसी लड़की को बोला कि तुम जाओ, ये जो कुआं दिख रहा है सामने, इस कुएं में फेंक के आओ। वो कुएं में फेंक के जैसे ही जैसे ही उसने कुएं में फेंका, तुरंत वो चट्टे से गिर गई ज़मीन में। ऐसा लगा कि जिस एंटिटी ने उसे पॉजिटिव कर रखा था वो तुरंत उसको छोड़ के चली गई। तो इसके बाद उन्होंने बोला कि अब तुम्हारी बेटी आराम में, अब उसे कोई दिक्कत नहीं, और मैं तुम्हें एक सलाह दूंगा कि तुम लोग अगर यहाँ रह रहे हो तो तुम्हें माँ काली को अपना मेन जो देवी माँ है, कुल माता, उनको तुम्हें बनाना पड़ेगा और माँ काली की ही तुम लोग सेवा करो, कोई भी यहाँ पे तुम्हें नुकसान नहीं पहुँचा सकता।
आज़ाद है। जी।
तो उन्होंने बोला कि ठीक है। इसके बाद उन्होंने माँ काली की पूजा स्टार्ट कर दी और तब से ही लेके वो माँ काली की पूजा करने लगे। और फिर ऐसी कोई भी एंटिटी या फिर वो कपालिक या फिर ऐसा कुछ भी ब्लैक जो बैड नेगेटिव जो एंटिटीज़ होती हैं, कभी उनके घर पे हमला नहीं किया और वो लोग अच्छे से अपना रहने लगे। तो ये था गूंगन मसानी की स्टोरी। अब आपको कैसा लगा ये पर्सनली सब्सक्राइबर्स को तो पसंद नहीं पसंद आएगा कि नहीं आएगा, लेकिन आपको कैसा लगा मैं ये जानना चाहता हूँ।
यार भाई अ, सही बताऊँ, मैंने ना जितने भी मेरे पॉडकास्ट हुए हैं लगभग सिक्सटी प्लस में पॉडकास्ट कर चुका हूँ, जिसमें से मैक्सिमम हॉरर थे।
जी।
ये मैं कहूँगा one of the best podcast होने वाला है। मतलब इस- ऐसा मुझे लग रहा है।
I hope.
और मैं मतलब एक होता है ना, एक वाइब्स फील होती है, तो वो मुझे फील हो रही है कि यार ऐसा कैसे हो सकता है, क्योंकि ये चीज़ें ऐसे हैं जो मैंने नहीं सुनी है। हो सकता है लोगों ने सुनी है बट मैंने नहीं सुनी है।
नहीं है, हाँ,
जी भाई।
क्योंकि देखिए हो, हो सकता है कि लोगों ने सुनी हो, लेकिन वही मैंने बोला ना कि ये जो दो टॉपिक मैंने आपको बताया, पहली बात तो ये रियल है, ऐसा भी नहीं कि इमेजिनरी हो ये।
जी। हम्म।
दूसरी बात ये कि मैंने आपको बताया कि सौ में से अस्सी परसेंट लोगों को तो पता ही नहीं होगा।
जी।
दो ये दोनों जो मैंने आपको बताया, बीस परसेंट लोग तो भाई जो बहुत सालों से सुनते आ रहे हैं, जिनको इसमें इंटरेस्ट है, तो वो जैसे जब मुझे भी नहीं पता था इन सब के बारे में, लेकिन एक होता ना कि इंटरेस्ट होता है कि लोगों को कुछ नया चाहिए।
हम्म।
उस नया को ढूंढने के चक्कर में मैंने आप यकीन नहीं करोगे, एक भूत डामर तंत्रम ये एक किताब है। मैंने इस पर एक सीरीज़ भी अपने चैनल पे स्टार्ट कर रखा है।
जी।
उस किताब में ना आपको रियल जो तंत्र क्रियाएं हैं उसको करने का वो दिया रहता है। तो मैं तो भाई सजेस्ट नहीं करूँगा कि आप लोग वो करो।
हम्म।
वो मुझे मैंने किताब मेरे सब्सक्राइबर ने ही बताया था कि भाई आप ये किताब आप पढ़ो, ऑनलाइन ही है, पीडीएफ मिल जाता है। उसमें जो टॉपिक्स दिए हुए हैं इतना ख़तरनाक है कि आप मतलब बहुत अलग-अलग टॉपिक हैं उसमें।
हम्म।
तो मैं तो मेरे माइंड में तो और भी बहुत सारे ऐसे टॉपिक हैं कि आपने तो नहीं सुना होगा।